नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube channel hashtag agribychandan. दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं एक इम्पोर्टेंट टॉपिक इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 मोस्ट इंपॉर्टेंट है, Respect to Agriculture के रिस्पेक्ट में है। तो इसमें आप हम बताएंगे आपको कि, कि अंडे के जो है अवेलेबिलिटी पर डे कितनी है और मिल्क अवेलेबिलिटी कितनी है और टोटल फॉरेस्ट एरिया कितना है, और आपको बताया जाए कितना मतलब टोटल फूड ग्रेन प्रोडक्शन कितना हुआ है, डेयरी सेक्टर में कितना मिल्क का प्रोडक्शन हुआ है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट डाटा है। तो जो किसी भी, यदि आप किसी भी Agriculture से रिलेटेड किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आप वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहें। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, यदि आप नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कर दें, जिससे हमारा मोटिवेशन बना रहे। तो चलिए, और इसमें हाँ बताएंगे आपकी जो है टोटल नेट सोन एरिया कितना आपका है, जो है नेट सोन एरिया इंडिया का जो है कितना अभी बढ़ा इसमें है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं इकोनॉमिक सर्वे 2021-22। जो आपका इकोनॉमिक सर्वे है आपका है, ये बजट से जो है एक दिन जो है पहले जो है पेश होता है। तो इस बार जो है आपका 31 जनवरी 2022 में जो है आपका संसद में जो है पेश हुआ था। इसकी जो थीम थी आपके एजाइल अप्रोच थी। इसकी जो, जो आपका इकोनॉमिक सर्वे होता है ये जो है तैयार कौन करता है, तो ये आपके जो है चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर जो होते हैं, मुख्य आर्थिक सलाहकार जो होते हैं वो उसको तैयार करते हैं। जो अभी हाल ही में जो अपॉइंट हुए हैं आपके वी अनंत नागेश्वरम जो है अपॉइंटेड हुए हैं अभी। तो और इसे जो है पेश जो है आपके फाइनेंस मिनिस्टर जो है निर्मला सीतारमन द्वारा जो है किया जाता है। तैयार जो है आपके चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर करते हैं और जो है पेश जो है आपके फाइनेंस मिनिस्टर जो है करते हैं। तो वही बात है यहाँ पे देखेंगे, economic survey is always presented one day before of budget, ठीक। तो नोट की बात करें तो जो first economic survey of India का जो है वाज इंट्रोड्यूस इन 1950 और इक्यावन जो है पहली बार इंट्रोड्यूस हुआ था, और 1964 तक जो है आपका जो है आम बजट के साथ जो है पेश हो, होता था। लेकिन जो आपका 1964 के बाद जो है ये आम बजट से एक दिन पहले जो है ये आपको जो है पेश होने लगा था। तो कुछ इंपॉर्टेंट डाटा है, ज़रूरी डाटा यहाँ पे याद कर ले, किसी भी एग्जाम देंगे जरूर कहीं ना कहीं से तो पूछ, पूछ ले जाएगा इसमें। तो जो है, जो आपका जो है 2022 और 23 में जो आपका अनुमान लगाया गया है आपका जीडीपी ग्रोथ का आपका आपका आठ से साढ़े आठ परसेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और जो पिछली बार लगाया था आपका दो हज़ार इक्कीस से दो हज़ार बाईस तक, उसमें नाइन पॉइंट टू था। यदि फिस्कल डिफिसिट की बात करें तो जो आपका राजकोषीय घाटा है आपका कि जीडीपी कितना परसेंट जो घाटा हुआ है, तो आपका 2021-22 में जो है six point eight percent most important है। और पिछली बार जो था आपका नाइन पॉइंट टू था, तो इस बार मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका सिक्स पॉइंट एट परसेंट जो है आपका फिस्कल डिफिसिट आपका राजकोषीय घाटा। तो इन्फ्लेशन की बात करें, मुद्रा स्फीति, तो जो आपका सीपीआई होता है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, इसमें जो होती है फाइव पॉइंट टू है परसेंट है आपका। और जो आपका होलसेल प्राइस इंडेक्स है इसमें आपका साढ़े बारह परसेंट आपका है। यदि बात करें फॉरेन एक्सचेंज की बात करें तो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व की बात करें तो दो हज़ार इक्कीस बाईस में आपका छः सौ तैंतीस दशमलव छः यूएस बिलियन डॉलर है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और Agriculture, फॉरेस्ट्री एंड फिशिंग की बात करें तो इसमें जो ग्रोथ रेट है आपका जीवीए में, ग्रॉस वैल्यू एडेड में आपका, तो three point nine percent most important है। पिछली बार जो था आपका थ्री पॉइंट सिक्स था, तो दो हज़ार इक्कीस बाईस में आपका three point nine percent most important है। यदि बात करें इंडस्ट्रियल ग्रोथ की बात करें तो इंडस्ट्रियल ग्रोथ की बात करें तो आपका ग्यारह दशमलव आठ परसेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। पिछली बार जो है माइनस में था आपका दो हज़ार बीस इक्कीस में आपका माइनस सेवन परसेंट था। और सर्विसेज की बात करें तो इस बार जो है आपका इसका eight point two percent most important है। ये भी पिछली बार माइनस में था आपका एट पॉइंट जो है फोर। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है डाटा है, कहीं ना कहीं से एग्जाम में किसी ज़रूर एक तो डाटा पक्का ही पूछ लिया जाएगा कहीं ना कहीं। तो अब जो है फिस्कल डिफिसिट का डाटा है मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपका, जीडीपी ग्रोथ रेट हो गया आपका, Agriculture, ये सब मोस्ट इंपॉर्टेंट डाटा है लगभग सभी के सभी, तो आप इसे ज़रूर याद कर ले। तो Agriculture की बात करें तो Agriculture जो है आपका, Agriculture सेक्टर जो है आपका सबसे ज़्यादा जो है रोज़गार जो है देने वाला सेक्टर है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और जो है जीबी में इसका जो कंट्रीब्यूशन है आपका तो अट्ठारह दशमलव आठ परसेंट जो है आपका दो हज़ार बीस इक्कीस बाईस। यदि बात करें जीवीए की तो जीवीए क्या होता है, ग्रॉस वैल्यू एडेड। यदि आप जीडीपी में से जो है आपका जीडीपी में से यदि आप सब्सिडी या सब्सिडी और आपका जो है टैक्स जो है, जो आपका टैक्स है आप यदि घटा देंगे तो आपका जो है जीवीए बचता है। तो इस बार जो Agriculture जो ग्रोथ रेट है आपका three point nine percent most important है। तो नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो Agriculture प्रोडक्शन कितना हुआ है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जो टोटल Agriculture प्रोडक्शन हुआ है आपका तीन सौ आठ दशमलव सिक्स फाइव मिलियन टन जो है आपका प्रोडक्शन हुआ है दो हज़ार बीस इक्कीस में। और दो हज़ार उन्नीस और बीस के मुकाबले जो है ग्यारह दशमलव वन फाइव मिलियन टन का जो है वृद्धि हुई है। और जो आपका जो ये आपका जो है फोर्थ एडवांस एस्टीमेट था आपका, तो जो फर्स्ट एडवांस एस्टीमेट की बात करें जो आपका इक्कीस बाईस में आप खरीफ क्रॉप की है आपकी, इसमें जो है फूड ग्रेन प्रोडक्शन का जो आपका एस्टिमेटेड है आपका एक सौ पचास, एक सौ पचास मिलियन टन का है। तो यदि एडिबल ऑयल की बात करें तो एडिबल ऑयल जो है आपका 2015-16 से लेकर 2020-21 में जो इसका जो ग्रोथ हुआ है आपका 43% हुआ है आपका ऑयल सीड प्रोडक्शन इंडिया में। तो जो इस बार प्रोडक्शन हुआ है आपका thirty six point one million ton हुआ है। और भारत जो है आपका विश्व में जो है लार्जेस्ट इसका कंज्यूमर है और इम्पोर्टर में भी इसका जो है पहला स्थान, मोस्ट इम्पोर्टेंट है, नंबर वन इम्पोर्टर है आपका वेजिटेबल ऑयल का, और सेकंड जो है कंज्यूमर है। तो काफ़ी बार यहाँ से पूछ लिया जाता है कि इंडिया जैसे नंबर वन जो है आपका कंज्यूमर में पहला स्थान रखता है। तो इम्पोर्टर मतलब होता है कि जो भी आपके जो वेजिटेबल ऑयल है जो दूसरे देश से अपने इंडिया में आते हैं तो उसको अपने इम्पोर्टर हो गया। एक्सपोर्ट की बात करें तो जो अपने देश से जो है दूसरे देश में जाता है आपका तो उसे एक्सपोर्ट कहेंगे आप। अकॉर्डिंग टू आपका O E C D F A agricultural outlook 2021-23 का जो इसमें जो रिपोर्ट है आपका, तो जो वेजिटेबल ऑयल का जो है कंजप्शन ग्रोथ है आपका 2.6% पर एनम है। ये आपका जो है 2030 तक जो है आपका 14 के जी पर कैपिटा जो है इसका कंजप्शन हो जाएगा आपका ऑयल, वेजिटेबल ऑयल का। तो और जो इम्पोर्ट ग्रोथ रेट की बात करें तो आपका 3.4% है। यदि बात करें ओ ई सी डी तो आपका है आपके organisation, organisation of economic, economic cooperation and development, organisation of economic and cooperation development food and agriculture organisation, इसका हेडक्वार्टर जो है आपका है पेरिस में है। पेरिस में इसकी स्थापना जो है उन्नीस सौ है अट्ठानवे ईस्वी में हुई थी, सॉरी उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में। शुगर सेक्टर की बात करें तो जो आपका शुगर इंडस्ट्री है आपका वो एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री में जो है इसका सेकेंड मोस्ट जो है आपका इसका एरिया है आपका, और पहला स्थान जो आपका है कॉटन का है। तो, तो शुगर केन इंडस्ट्री जो है आपका, शुगर इंडस्ट्री है आपका भारत में जो है आपका सेकेंड जो है आपका है एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री है आफ्टर जो है कॉटन इंडस्ट्री के बाद। तो शुगर केन का जो प्रोडक्शन की बात करें तो शुगर केन का प्रोडक्शन भी जो है हम लोग का दूसरा स्थान है इंडिया का, और कंज्यूमर में जो है आपका तीसरा फर्स्ट स्थान है। शुगर का सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन जो है ब्राज़ील करता है आपका।
यदि शुगर केन की बात करें, जो इसका प्रोडक्शन होता है एनुअल, जो इसका प्रोडक्शन होता है पैंतीस दशमलव पाँच करोड़ टन जो है इसका प्रोडक्शन होता है। और जो शुगर का प्रोडक्शन बात करें तो तीन करोड़ टन जो होता है। और जो डोमेस्टिक कंजप्शन होता है आपका एस्टिमेटेड लगभग आपका three two point six crore ton जो होता है, जो है बीस इक्कीस में मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो यदि एफ आर पी की बात करें, फेयर एंड रूमिनरेटिव प्राइस जो होती है आपका, it is the minimum price at which sugar canes to be purchased by the sugar mill from the farmers. जो है शुगर मिल जो होते हैं वो फार्मर्स जो होते हैं मिनिमम प्राइस पे जो है शुगर केन खरीद लेते हैं, इसी को आपका आपका एफ आर पी होता है। इसमें जो है शुगर केन पे आपका एम एस पी नहीं मिलता, इस पर आपका है एफ आर पी मिलता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसकी जो प्राइस है आपकी दो सौ नब्बे रुपये प्रति क्विंटल है आपकी। अभी आपका एफ ओ एग्जाम हुआ था दो हज़ार दो हज़ार इक्कीस में, इसमें पूछ लिया गया था। तो यदि बात करें जो यहाँ से इम्पोर्टेंट टॉपिक की बात करें तो जो आपका मोनोस्पोमी होता है आपका, यदि बात करें मोनोप्सोमी की, सॉरी आपका हो जाएगा मोनोप्सोमी जो हो जाएगा आपका, काफ़ी बार यहाँ से एग्जाम क्वेश्चन पूछ लिए गए हैं। जब एक आपके खरीदने वाले जब एक होंगे, जब वन बायर रहेंगे आपके और जब और मेनी सेलर रहेंगे, ठीक, जब मेनी आपके सेलर रहेंगे, जो बेचने वाले कई रहेंगे और खरीदने वाले एक रहेंगे, तो उसको मोनोप्सोमी कहते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार यहाँ से क्वेश्चन जो है पूछ लिए गए। इसका एग्जाम्पल आपका यही आपका है, जो शुगर फार्मर्स हैं आपके, और जो खरीदने वाले होते हैं शुगर मिल जो होते हैं, एक आपके खरीदने वाले हो गए और बेचने वाले जितने भी आपके फार्मर हो गए, तो आपका मोनोप्सोमी कहलाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार पीसीएस के एग्जाम में जो है पूछ लिया गया है। तो यदि बात करें एमएसपी की, तो एमएसपी जो आपका मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो है आपकी है, जो गवर्नमेंट जो है फिक्स की है आपके बाईस क्रॉप पे आपकी, ठीक, तो बाईस जो है आपके एग्रीकल्चर क्रॉप पे है on the recommendation of the C S C A P, commission for agriculture cost and price, ठीक। तो सी एस सी ए पी जो है इसकी स्थापना जो है उन्नीस सौ पहले पैंसठ ईस्वी में हुई थी। आ, तो एस पी के नाम से जो है ये जो है इसकी स्थापना हुई थी। बाद में जो है उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में इसका नाम बदल के सी ए सी ए पी कर दिया गया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट, काफ़ी बार यहाँ से क्वेश्चन पूछ लिया गया कि इसके इसका नाम कब चेंज हुआ था और इसकी स्थापना कब हुई थी। तो इसका स्थापना उन्नीस सौ पचासी सॉरी उन्नीस सौ पैंसठ में हुई थी और इसका जो है रीनेम हुआ था उन्नीस सौ पचासी में हुआ था।
तो जो है आपका बाईस क्रॉप में दिया जाता है, जो चौदह जो है आपके खरीफ क्रॉप से हैं, जिसमें आप देख सकते हैं आपका पैडी, ज्वार, बाजरा, मेज, रागी, तूर, मूंग, उड़द हो गए हैं, ग्राउंडनट हो गए हैं, सोयाबीन हो गए, सनफ्लावर सीड हो गए हैं, सिसमम हो गए हैं, नाइजर सीड हो गए हैं, कॉटन हो गए हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉटन भी आपका खरीफ ऋतु का फसल है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि आपके कॉटन हो गए, नाइजर हो गए, ये सब आपके खरीफ ऋतु के क्रॉप हैं। और जो आपके रबी सीजन की बात करें तो रबी सीजन में आपके छः क्रॉप्स को दी, दी, दिया जाता है। वीट, बार्ले, ग्राम, मसूर हो गया आपका, रेपसीड, मस्टर्ड, सनफ्लावर, सैफ्लावर है। तो और जो है तो आपका कमर्शियल क्रॉप है जिसमें आपका जूट और जो आपका है कोपरा होता है। यदि बात करें तो in additional to that MSP for toria and dehusked coconut are also fix on the basis of MSP of rapeseed and mustard and copra पे। इसलिए इस पे जो है आपका इसकी जो प्राइस होती है फिक्स होती है आपकी। रेपसीड मस्टर्ड हो गया, कोपरा पे होती है, तो इसलिए इसका जो है काउंट नहीं करते। तो आप यदि आपको पूछे एग्जाम में कितने क्रॉप पे दी जाती हैं तो आपको जो है बाईस क्रॉप पे जो है एमएसपी दी जाती है। यदि इनाम की बात करें तो इनाम के अंतर्गत जो है आपके हैं एक हज़ार मंडीज हैं। फर्स्ट दिसंबर 2021 तक जो है एक हज़ार मंडीज है इसके अंतर्गत, इसमें अट्ठारह स्टेट और तीन यूटी जो है इसके अंतर्गत आते हैं। और बात करें जो आपकी national bee keeping and honey mission जो है आपकी है, इसमें दो हज़ार बीस इक्कीस से लेके दो हज़ार बाईस तेईस जो है तेईस तक जो है इसमें है पाँच सौ रुपये जो है आवंटित किया गया है, पाँच सौ करोड़ रुपये की। जो स्वीट रिवोल्यूशन है आपका बी कीपिंग से रिलेटेड है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यदि बात करें एलाइड सेक्टर की बात करें तो एनिमल हस्बेंड्री एंड डेयरी की बात करें तो जो आपका लाइफ सेक्टर है आपका important sub sector of agriculture in the Indian economy, most important है। नेशनल अकाउंट स्टैटिक्स के अकॉर्डिंग जो है आपका लाइव स्टॉक जो है आपका जीडीपी, जो आपका Agriculture जीडीपी जो है आपका twenty nine point three five percent जो है आपका कंट्रीब्यूट करता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अभी जो अभी एग्ज़ाम हुआ था हाल ही में एफओ का, तो उसमें पूछ लिया गया था कि लाइव स्टॉक का नेशनल जीडीपी में कितना कंट्रीब्यूशन है, तो उसका जो है four point three five percent जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अभी हाल ही में पूछा गया था ये। तो अगले टॉपिक की बात करें तो इंडिया जो है आपका मिल्क प्रोडक्शन पहला स्थान है, जो है टोटल ग्लोब मिल्क प्रोडक्शन का जो है तेईस परसेंट मिल्क प्रोडक्शन जो है अकेला भारत में होता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जो मिल्क प्रोडक्शन दो हज़ार बीस इक्कीस में हुआ है आपका दो सौ नौ दशमलव नाइन छः जो है मिलियन टन का प्रोडक्शन हुआ है दो हज़ार बीस इक्कीस में बहुत। और जो उसका एनुअल ग्रोथ रेट है आपका सिक्स पॉइंट टू परसेंट है। और दो हज़ार चौदह पंद्रह में जो था इसका प्रोडक्शन था आपका one forty six point three one million ton था।
यदि बात करें per capita availability of milk की, तो per capita availability of milk की तो 423 ग्राम, सॉरी 427 ग्राम पर डे, ये आपका 2020-21, ये आपका प्रोविजनल डाटा, मतलब कि ये डाटा जो है बदलता रहता है आपके हर साल। तो 2020-21 के लिए जो है आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है 427 grams per day. According to F state की के अकॉर्डिंग बात करें तो इंडिया जो है आपका अंडा प्रोडक्शन में तीसरा स्थान रखता है और मीट प्रोडक्शन जो है आठवां स्थान रख स्थान है। तो जो एक प्रोडक्शन है आपका 2020-21 में आपका तो एक सौ बाईस दशमलव एक एक मिलियन जो आपका है, एक एक बिलियन है आपका है, एक सौ बाईस दशमलव एक एक बिलियन इसका प्रोडक्शन है। दो हज़ार जो है चौदह पंद्रह में आपका अठहत्तर दशमलव चार आठ बिलियन प्रोडक्शन था आपका। यदि पर कैपिटा अवेलेबिलिटी आप एक की बात करें तो नाइन्टी वन एक जो है पर एनम है, इसकी अवेलेबिलिटी मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। पिछली बार जो था आपका 86 था आपका, तो 2020-21 के लिए आपका 91 मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसे याद रख लीजिए, स्टार लगा लीजिए, डबल स्टार आप। प्रोडक्शन की बात करें मीट की प्रोडक्शन की, तो मीट का जो प्रोडक्शन है आपका eight point eight million ton जो है आपका 2020-21 में इसका प्रोडक्शन है मीट का। यदि बात करें foot and mouth disease and brucellosis disease, brucellosis disease जो आपका है, इसे 2030 तक जो है समाप्त करने का जो है टारगेट है आपका, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जो आपका फुट एंड माउथ डिजीज़ है आपका, ये आपका जो है वायरस के द्वारा लगता है, और जो आपका ब्रूसेलोसिस डिजीज़ है आपके जो है ये आपके बैक्टीरिया के द्वारा लगता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो हाँ दोस्तों गाइस, आप वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कर दे, आप भूल गए होंगे प्लीज़, और अपने दोस्तों को शेयर कर दे जिससे उन्हें भी थोड़ा सा अच्छा जो है नॉलेज प्राप्त हो। तो आई होप आप ज़रूर शेयर करेंगे। तो नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो फिशरीज़ की बात करें तो इंडिया जो है फिश प्रोडक्शन में सेकंड स्थान है, और जो टोटल जो है ग्लोबल का प्रोडक्शन करता है आपका seven point five six percent जो है। यदि बात करें फिशरीज़ का तो जो नेशनल जीडीपी की बात करें तो आपका one point two four percent जो आपका है कंट्रीब्यूशन करता है। और Agriculture जीपीए की बात करें तो Agriculture जीपीएम जो है फिशरीज जो है seven point two eight percent जो है इसका कंट्रीब्यूट करता रहता है। अब फिशरीज का प्रोडक्शन की बात करें तो आपका जो है 145 लाख टन जो है इसका इस बार प्रोडक्शन हुआ है 2020-21 में। यदि बात करें मेराइन फिश की तो marine feed marine sorry marine fish production में तमिलनाडु जो है प्रथम स्थान है, सेकंड नंबर पे गुजरात का है। पहले गुजरात था, लेकिन अब जो है 2020 से जो है आपका मेराइन फ़िश प्रोडक्शन में तमिलनाडु का पहला स्थान हो गया है, गुजरात का दूसरे स्थान पर हो गया है। और इनलैंड फ़िश, इनलैंड में फ़िश प्रोडक्शन की बात करें तो इसमें जो है प्रथम स्थान आपका है आंध्र प्रदेश का है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आंध्र प्रदेश का जो है पहला स्थान है इनलैंड फ़िश प्रोडक्शन में। यदि फॉरेस्ट एरिया की बात करें तो जो इंडिया है आपका है, इंडिया जो है कि टोटल जियोग्राफिकल एरिया का जो है चौबीस परसेंट जो है एरिया आपका फॉरेस्ट कवर किया है और रहना चाहिए कितना, तैंतीस परसेंट जो है रहना चाहिए, लेकिन है कितना, चौबीस परसेंट जो है एरिया कवर है आपका फॉरेस्ट से। और इंडिया जो है वर्ल्ड्स का टोटल फॉरेस्ट एरिया जो है आपका दो परसेंट जो है कंट्रीब्यूशन है। और इंडिया की बात करें तो इसका जो है थर्ड स्थान है, किसमें है आपका, जो ग्रोथ रेट है आपकी, जो ग्रोथ रेट है आपकी, आपका एनुअल ग्रोथ रेट है, इसमें आपका जो है इंडिया का जो है तीसरा स्थान है वर्ल्ड में। और फॉरेस्ट एरिया की बात करें तो फॉरेस्ट एरिया में, फॉरेस्ट एरिया में इंडिया का जो है स्थान है दसवां स्थान है। पहला स्थान जो आपका है रूस का है, तो पहला स्थान रूस का है टोटल फॉरेस्ट एरिया में, और इंडिया का जो है स्थान है दसवां स्थान है। और ग्रोथ रेट की बात करें तो ग्रोथ रेट में जो आपका है इंडिया का स्थान जो है तीसरा रैंक है आपका। और टोटल फॉरेस्ट एरिया में वर्ल्ड लेवल पे जो है इंडिया कंट्रीब्यूशन दो परसेंट है एरिया का। अब भारत में टोटल जियोग्राफिकल एरिया का जो है आपका चौबीस परसेंट एरिया जो है आपका फॉरेस्ट से कवर है, और तैंतीस परसेंट एरिया जो है रहना चाहिए आपका फॉरेस्ट का। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अब इसमें कंफ्यूज ना हो। तो यदि बात करें, इसका मैंने वीडियो बना लिया था आपका Indian sorry Indian state forest report जो आई थी आपका दो हज़ार बीस इक्कीस का, ये आपका सत्रहवें नंबर का था, मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। तो जो टोटल फॉरेस्ट एरिया आपका है जिसमें फॉरेस्ट और प्लस ट्री दोनों आ जाएंगे, तो इसमें जो टोटल एरिया है आपका है इसका हाँ इक्कीस दशमलव आपका इक्कीस दशमलव सात एक जो है परसेंट जो है टोटल फॉरेस्ट एरिया आपका है, जिसमें आपका फॉरेस्ट और ट्री जो है दोनों आ जाएंगे। यदि ट्री की बात करें तो खाली ट्री जो एरिया आपका है two point nine one percent. तो सबसे ज़्यादा किस राज्य में एरिया है, एरिया वाइज यदि बात करें तो एरिया वाइज जो सबसे हाईएस्ट एरिया आपका मध्य प्रदेश में है, दूसरे नंबर पे आपका है अरुणाचल प्रदेश है। और परसेंटेज के अकॉर्डिंग बात करें तो सबसे ज़्यादा परसेंटेज के अकॉर्डिंग सबसे ज़्यादा हाईएस्ट एरिया आपका जो है आपका मिजोरम में है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है।
दूसरे नंबर पे आपका है अरुणाचल प्रदेश है। यदि ग्रोथ रेट की बात करें तो जो जो, जो इस बार ग्रोथ रेट हुई थी सबसे ज़्यादा हाईएस्ट ग्रोथ रेट की बात करें तो तो इस बार जो ग्रोथ रेट हुई थी सबसे ज़्यादा आपके आंध्र प्रदेश हुई थी, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और जो इसके पिछली बार था जो आपका 2019 में आपका कर्नाटका जो है ग्रोथ रेट सबसे ज़्यादा था, लेकिन इस बार 2020-21 में सबसे ज़्यादा ग्रोथ रेट आपका आंध्र प्रदेश का है। परसेंटेज वाइज सबसे ज़्यादा हाईएस्ट एरिया मिजोरम की है। एरिया अकॉर्डिंग टू एरिया की बात करें तो सबसे ज़्यादा एरिया जो है मध्य प्रदेश में है, सेकंड नंबर पे आपका अरुणाचल प्रदेश का है। और सबसे लोवेस्ट जो फॉरेस्ट एरिया आपका है वो आपका हरियाणा का है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है परसेंटेज वाइज और आपका एरिया वाइज दोनों में जो है सबसे लोवेस्ट एरिया आपका हरियाणा का है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो यदि बात करें नेट सोन एरिया की बात करें तो नेट सोन एरिया की बात करें तो जो टोटल एरिया आपका है आपका एक सौ छप्पन दशमलव आठ मिलियन हेक्टेयर एरिया जो है आपका है, ये आपका टोटल नेट सोन एरिया है। जो सोर्स है आपका इसरो से लिया गया था, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ सोर्स है यहाँ पे है। और इसमें आपका जितना भी आपका मेडिसिनल क्रॉप आ जाएंगे, plantation crop, vegetable, floriculture, orchards और जितने भी रबी खरीफ जाए सब क्रॉप इसमें आ जाएंगे। जो टोटल फॉरेस्ट एरिया आप देख सकते हैं यहाँ पे एक सौ छप्पन दशमलव आठ जो है मिलियन हेक्टेयर है, ईयर दो हज़ार बीस इक्कीस के लिए है, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। थैंक यू सो मच दोस्तों, आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। आप अपने दोस्तों से ज़रूर शेयर करें और प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर दें हमारे चैनल को, जिससे हमारा मोटिवेशन बना रहे। तो यदि आप हमारे Instagram चैनल से जुड़ना चाहते चाहते हैं तो जुड़ सकते हैं, जिसमें आप काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Thank you so much.